हेलो नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का EKLAVYA CLASSES में। हम देख रहे हैं मध्यप्रदेश सामान्य ज्ञान की ब्रह्मास्त्र सीरीज, जिसमें हमने पुरानी वीडियोस में मध्यप्रदेश के प्रसिद्ध व्यक्तियों के उपनाम एवं उपाधियां देखी थी। उससे पिछली वीडियो में हमने मध्यप्रदेश में निर्मित तीन नई जेलों के बारे में चर्चा की थी और आज की इस मजेदार वीडियो में हमने मध्यप्रदेश की नगरों स्थलों की प्रसिद्धि के कारण पर चर्चा करनी है। वीडियो को शुरू करने से पहले यदि आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज सब्सक्राइब कर लीजिए, साथ ही बेल आइकन को प्रेस कर लीजिए, जिससे आगे आने वाली वीडियोस की नोटिफिकेशंस आपको मिलती रहे। तो चलिए वीडियो को शुरू करते हैं। हमें विशेषकर यह टॉपिक पढ़ना है जिसमें हमें देखना है कि कौन सा शहर क्यों प्रसिद्ध है, ठीक है। लेकिन इसको हम थोड़ा सा डिटेल में पढ़ेंगे ताकि यदि और भी क्वेश्चंस यहां से पूछे जाएं तो आपसे बने, ठीक है। तो हमें देखना है मध्यप्रदेश के नगरों स्थलों की प्रसिद्धि के कारण। तो हम देखते हैं सबसे पहले जो हमने नगर या स्थान लिया है वह है भोपाल, ठीक है, जिसके बारे में सभी को पता होगा कि यह राजधानी क्षेत्र है और झीलों के लिए प्रसिद्ध है। छोटा तालाब, बड़ा तालाब, ठीक है, इस तरीके से यहाँ पे तालाब है, झीलें भी हैं। और आगे बात करें तो मोती मस्जिद, जामा मस्जिद, ताजुल मस्जिद, इन सभी के लिए यह फेमस है, जिसमें सबसे फेमस ताज उल मस्जिद है, जो भारत की ही नहीं बल्कि एशिया की सबसे बड़ी मस्जिद है, जिसकी निर्मात्री कौन है? शाहजहां बेगम, ठीक है। बात करते हैं अगला, तो यहां पर बिरला मंदिर भी है और इंदिरा गांधी राष्ट्रीय पुरातत्व संग्रहालय भी यहीं पर स्थित है और भारत भवन, भारत भवन भी भोपाल में ही स्थित है। इसके अलावा यदि बात करें तो यहाँ पर एक राष्ट्रीय उद्यान है, वन विहार राष्ट्रीय उद्यान, जहां पर आप नीलगाय जैसे अन्य वन्य प्राणियों को देख सकते हैं। तो हमने अभी देखा भोपाल, जिसका पुराना नाम है भोजताल, राजा भोज के कारण पड़ा था भोजताल, और राजधानी क्षेत्र एवं झीलों के लिए यह फेमस है। और बात की जाए तो यहाँ पर मोती मस्जिद, जामा मस्जिद और ठीक है ताजुल मस्जिद है। जामा मस्जिद की बात करें तो जामा मस्जिद का निर्माण किसने कराया था? कुदसिया बेगम, एक बेगम थी पहले यहाँ की, ठीक है, भोपाल की, कुदसिया बेगम ने इसका निर्माण कराया था। और ताजुल मस्जिद का निर्माण कराया था किसने? ताजुल मस्जिद का निर्माण शाहजहां बेगम ने। ताजुल मस्जिद भारत की और साथ में एशिया की सबसे बड़ी मस्जिद है। यहाँ पर बिरला मंदिर, भारत भवन, इंदिरा गांधी राष्ट्रीय मानव संग्रहालय, ठीक है, और यहाँ पर वन विहार राष्ट्रीय उद्यान भी है। इसके बाद हम चर्चा करते हैं नंबर दो पॉइंट पर इंदौर, ठीक है, जिसका पुराना नाम था इंदूर या इंद्रपुर।
ठीक है, पुराना नाम इंदौर, मल्हार नगरी बोलते हैं, ठीक है, मल्हार राव होलकर के कारण। बात आती है क्यों फ़ेमस है, तो यह उद्योग नगरी है, इंडस्ट्रियल कैपिटल है और मिनी बॉम्बे इसका नाम है, ठीक है। और क्या क्या यहाँ चीजें हमें देखने को मिल सकती है जिनके कारण हम कह सकते हैं कि यह फ़ेमस है, तो खजराना गणेश मंदिर, ठीक है, इंदौर में है, लाल बाग पैलेस इंदौर में है। इसके बाद पाताल पानी वाटरफॉल, पाताल पानी जलप्रपात कहाँ पर है सीधा पूछ सकते हैं, तो इंदौर में पाताल पानी जलप्रपात है, लाल बाग पैलेस है, खजराना गणेश मंदिर है और राला मंडल वन्यजीव अभ्यारण्य, राला मंडल वाइल्ड लाइफ सेंचुरी, ठीक है, जो सबसे छोटा अभ्यारण्य है मध्य प्रदेश का। और यहाँ पर गोम्मटगिरी, ठीक है, गोम्मटगिरी क्या है, जैन तीर्थ स्थल है, ठीक। और सबसे महत्वपूर्ण यदि यहाँ पॉइंट बात की जाए तो इंदौर एक ऐसा शहर है मध्य प्रदेश का, ठीक है, जहाँ पर आईआईटी और आईआईएम, आईआईटी और आईआईएम दोनों स्थित हैं। आईआईटी क्या होता है, इंडियन इंस्टीट्यूट ऑफ टेक्नोलॉजी, और IIM Indian Institute of Management दोनों स्थित हैं। एकमात्र ऐसा शहर है जहाँ पर यह दोनों इंस्टीट्यूट हैं, ठीक है। तो इंदौर क्यों फ़ेमस है या पुराना नाम क्या था, तो इसका पुराना नाम है इंदौर। क्यों फ़ेमस है, उद्योग नगरी, मिनी बॉम्बे के लिए। और खजराना गणेश मंदिर, मोतीबाग पैलेस, पाताल पानी वाटरफॉल, राला मंडल वन्यजीव अभ्यारण्य, ठीक है, और गोम्मटगिरी जैन तीर्थ स्थलों के लिए यह फ़ेमस है, जाना जाता है। बेसिकली हमें केवल पढ़ना था शॉर्ट में, लेकिन मैंने सोचा कि इसको डिटेल्ड अपन क्या दे दें, अध्यापन वर्क कर दें, तो जिससे क्या होगा कि यदि यहीं कहीं से भी क्वेश्चन बनना होगा तो आपको इजी पड़ेगा, थोड़ा डीपली पढ़ेंगे तो ही हमें फायदा होगा, ठीक है। तो अगर शॉर्ट में देखना है तो भोपाल क्यों फ़ेमस है, राजधानी क्षेत्र है और झीलों के लिए फ़ेमस है। इंदौर क्यों फ़ेमस है, उद्योग नगरी है, मिनी बॉम्बे है। खजुराहो क्यों फ़ेमस है, मंदिरों के लिए फ़ेमस है। पचमढ़ी क्यों, एकमात्र हिल स्टेशन है। और सांची क्यों है, बौद्ध स्तूपों के लिए। लेकिन डिटेल में भी हम देखते जाएँगे तो हमें ज्यादा नॉलेज मिलेगा और ज्यादा काम आएगा, ठीक है। खजुराहो की बात करें यदि थर्ड नंबर पे हमें खजुराहो की बात करते हैं तो सबसे पहले दिमाग में आएगा कि यह कलात्मक मंदिरों के लिए प्रसिद्ध है, कलात्मक मंदिरों के लिए प्रसिद्ध है। यहाँ की जो मंदिर हैं वो तीन किस पर बेस्ड हैं, यहाँ की जो मंदिर है शैव धर्म, वैष्णव धर्म एवं जैन धर्म से संबंधित हैं, ठीक है। और इन मंदिरों को, जो खजुराहो में मंदिर हैं, इन मंदिरों को तीन समूहों में बांटा गया है, पूर्वी समूह है, पश्चिमी समूह है और दक्षिणी समूह है, ठीक है। तो इन समूहों के आधार पर यहाँ बांटा गया है। और कुछ फ़ेमस मंदिरों की बात करें तो यहाँ पे कंदरिया महादेव मंदिर, आदिनाथ मंदिर, चतुर्भुज विष्णु मंदिर, ठीक है, चौसठ योगिनी मंदिर और ब्रह्मा मंदिर, ऐसे कई सारे मंदिर हैं यहाँ पे, पार्श्वनाथ मंदिर है, ठीक है, इस तरीके से। तो खजुराहो क्यों फ़ेमस है? कलात्मक मंदिरों के लिए फ़ेमस है। मंदिरों के नाम हमने बोल दिए कि कंदरिया महादेव मंदिर, आदिनाथ मंदिर, चतुर्भुज मंदिर, विष्णु मंदिर, ब्रह्मा मंदिर, और ठीक है, विष्णु मंदिर नहीं है, ब्रह्मा मंदिर है। और यह मंदिर शैव धर्म से, वैष्णव धर्म से और जैन धर्म से संबंधित हैं। और खजुराहो की बात करें तो इसे 1986 में, इसे 1986 में यूनेस्को की विश्व पुरातात्विक धरोहर सूची में, ठीक है, शामिल होने वाला यह मध्य प्रदेश का पहला स्थान था, पहला स्थल था। 1986 में यह यूनेस्को की सूची में शामिल हुआ था और यह मध्य प्रदेश का पहला स्थल था जो यूनेस्को की सूची में शामिल हुआ था। ठीक है, अगला बात करते हैं पचमढ़ी की। ठीक है, पचमढ़ी कहाँ है? होशंगाबाद ज़िले में पड़ता है। पचमढ़ी की यदि बात करें तो क्यों फ़ेमस है यह? यह प्रदेश का एकमात्र हिल स्टेशन है, प्रदेश का एकमात्र हिल स्टेशन है। और यहीं पर क्या है, सतपुड़ा की सबसे ऊँची चोटी जो कि 1350 मीटर ऊँची है, सतपुड़ा की सबसे ऊँची चोटी नाम है धूपगढ़, यहीं पर स्थित है। ठीक है, तो हिल स्टेशन तो है ही और धूपगढ़ के लिए भी है फ़ेमस है। ठीक है, और इसका नाम यदि बोले तो सतपुड़ा की रानी भी और कई मतलब नाम से फ़ेमस है। उसके बाद अगला है हमारा सांची के स्तूप। सांची के स्तूप रायसेन। ठीक है, तो क्यों फ़ेमस है? तो हमने अभी बात कर ली है कि बौद्ध स्तूपों के लिए फ़ेमस है। यहाँ पर स्तूपों की संख्या कितनी है? यहाँ पर स्तूपों की संख्या है तीन। और यहाँ का जो मेन स्तूप है, मुख्य स्तूप कितना है, वह भारत का सबसे बड़ा स्तूप है। यहाँ का जो मुख्य स्तूप है, ठीक है, वह भारत का सबसे बड़ा स्तूप है। इसके पहले हमने एक चीज पढ़ी थी, ताजुल मस्जिद, जो भारत की एवं एशिया की सबसे बड़ी मस्जिद थी। और यहाँ पे हमने पढ़ा यहाँ का जो मुख्य स्तूप है वह भारत का सबसे बड़ा स्तूप है। स्तूपों की संख्या यहाँ पर तीन है। यहाँ का जो मुख्य स्तूप है उसमें बुद्ध के प्रिय शिष्यों सारिपुत्र एवं महामोदगलायन की अस्थियाँ संरक्षित हैं। और हम बात करें तो सांची में जो स्तूप है वह मौर्य वंश से संबंधित सम्राट अशोक से संबंधित है। इसके बाद हमें देखना है इटारसी। इटारसी क्यों फ़ेमस है या क्यों प्रसिद्ध है? तो मध्य प्रदेश का सबसे महत्वपूर्ण और सबसे पुराना जो जंक्शन है, रेलवे जंक्शन, उसी लिए इटारसी प्रसिद्ध है, फ़ेमस है। रेलवे जंक्शन के लिए इटारसी जाना जाता है। इसके बाद बात करें नेपानगर की, नेपानगर बुरहानपुर की, तो क्यों फ़ेमस है? अखबारी कागज कारखाने के लिए फ़ेमस है। स्वतंत्र भारत का पहला अखबारी कागज कारखाना कहाँ खुला था? नेपानगर बुरहानपुर में खुला था। और कब? उन्नीस सौ सैंतालीस अड़तालीस के बीच में यह खुला था। यहाँ पर अखबार बनाने वाला जो कागज होता है वह बनता है नेपानगर बुरहानपुर में। Then उसके बाद अमलाई अनूपपुर की बात करें, अमलाई एक जगह है जो अनूपपुर में है। क्यों फेमस है? यहाँ पर पेपर मिल है, द ओरिएंटल पेपर मिल नाम से एक पेपर मिल है जो ओरिएंटल पेपर मिल नाम से फेमस है, जो बिड़ला ग्रुप के द्वारा संचालित है, निजी क्षेत्र की यह एक मिल है। हमने इस वीडियो में भोपाल, इंदौर, खजुराहो और कुछ प्रसिद्ध अन्य जगहों के बारे में देखा, क्यों प्रसिद्ध हैं, इसके बारे में डीपली स्टडी की है। यहां से यदि कहीं से भी क्वेश्चन बनता है तो इसके बारे में आप आसानी से अब सॉल्व कर सकते हैं क्वेश्चंस को। यदि आज का हमारा वीडियो पसंद आया हो तो प्लीज लाइक शेयर सब्सक्राइब जरूर कर देना। इसका अगला पार्ट हम कल रिलीज करेंगे, तो मिलते हैं अगली वीडियो में।